बिहर के बाहुबली और पूर्वसानसद आनन्द मोहन की जेल से रिहाई का देश जारी हो चुका है आनन्द मोहन को पाल गंज के जिला दिकारी रहे जी कृष्ण नया की हत्या के मामले में सहरसा जेल में बंथ है आनन्द मोहन की रिहाई के साथ इस दिल दहला देने वाले वक्कियां की याद ताजा हो गई दूसरी तरब बड़े पैमाने पर आनन्द मोहन की रिहाई का विरोध भी हो रहा है आई जानते हैं कि वो घटना कौन सी थी जिसके चलते 14 साल से जेल में बन थे आनन्द मोहन चलिए आपको इस घटना के बारे में बताते हैं 5 दिसंबर 1994 को बिहार के मुजफ़र पूर जिले में एक दिल दहला देने वाली घटना हुई भरी दो पहर में आम लोगों की भीड ने एक शक्स को गाड़ी से खीचा और गोली मार कर हत्या की जिस शक्स की हत्या हुई वो के और नहीं गोपाल गंज के जिला दिकारी जी कृष्णया थे असल में इस हत्या से एक दिन पहले उत्तर बिहार में छोटन शुकला नाम के शक्स की हत्या हुई थी छोटन शुकला मुजफ़र पूर का स्वखोशिट डॉन था उसकी हत्या के बाद लोग काफी ज़्यादा गुसे में थे गुसाय लोग हाईवे पर छोटन शुकला का शवरक कर प्रशासन के खिलाफ नारे बाजी कर रहे थे उसी दौरान जी कृष्णया अपने सरकारी वहन में समार होकर उधर होते नजर आए उन लोगों ने सोचा कि ये मुजफ़र पूर के डीम की गाड़ी है जबकि ये सच था कि हाज़िपूर में मीटिंग में शामिल होने के बाद जिला दिकारी कृष्णया अपनी तैनाती वाले जिले गुपाल गन जा रहे थे इसे दौरान महां खड़ी गुसाई भीड ने उनके उपर हमला किया दिन दाड़े सरियाम एक सरकारी अधिकारी की मॉब लिंचिंग ने नैशनल लेवल पर संसनी फैला दी मामली की सुनवाई साल 2007 में शुरू हुई तब उसी दौरान के बाहु बली नेता अनंद मोहन छोटन शुकला के भाई मुन्ना शुकला अखलाक एहमद और अनुन कुमार को लोवर कोट में फासी की सजा हुई बाद में पटना हाई कोट में सुनवाई के दौरान मौत की सजा को होमर कैद में बदला गया साल 2008 में सबूतों के अभाव में अनने को बरी किया गया लेकिन अनंद मोहन को रहत नहीं मिली अब नितीश सरकार की कैबिनेट में परिहार कानून में संशोधन का लाब आनन्द मोहन को मिलने की उमीद है आनन्द मोहन की रहाई की कोशिश पर कई लोगों ने अपती जिताई इसमें एक बड़ा नामुत्तर प्रदेश की पुर्व मुख्यमंत्री मायावती का है कि पुर्वाद लूगों नामुत्तर है